नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel किसानों की पाठशाला में। किसान भाइयों, हमारी जो धान की फ़सलें हैं वो लगभग अभी 20 से 25 दिन के आसपास की हो चुकी हैं और इस समय हमारी जो धान की फ़सल है उसमें सबसे गंभीर समस्या जो होती है तना छेदक और पत्ता लपेटक कीट की, वो हमें दिखाई देने लगी है। यानी कि धान की फ़सल में तना छेदक और पत्ता लपेटक कीट का अटैक हो चुका है। आप देख सकते हैं कि आपकी जो धान की फ़सल है किसान भाइयों, इस तरह से जो मेन पौधा होता है, जो मेन गोब होती है, वो इस तरह से सूख जाती है। तो जो तना छेदक सुंडी है किसान भाइयों, वो इसके तने में पहुँच चुकी है। तो जब आप ऐसे पौधों के तनों को जब फाड़ कर देखेंगे तो उसमें आपको जो सूंडी है वो स्पष्ट रूप से दिखाई दे जाएगी। तो यह समस्या किसान भाइयों बहुत ही गंभीर समस्या है, क्योंकि यह पूरे पौधे को बिल्कुल नष्ट कर देती है और ऐसे किसी भी पौधे में किसान भाइयों बाली नहीं आती है। तो किसान भाइयों, यह समस्या हमारी धान की फ़सल में कब आती है, कैसे आती है, हम शुरुआत में इसकी कैसे रोकथाम कर सकते हैं, इसको हम कैसे पहचान सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी डिटेल से देने वाला हूँ। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, जिससे कि आपको एक सही और सटीक जानकारी मिल सके और आपकी जो धान की फ़सल है उसमें लगने वाली तना छेदक कीट और पत्ता लपेटक कीट से बच सकें। किसान भाइयों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और पास वाली बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आगे आने वाली खेती से संबंधित सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इस बीमारी की जो शुरुआत होती है वो कहाँ से होती है, किस प्रकार से होती है। तो किसान भाइयों, जब आपकी धान की जो फसल है वो लगभग 15 से 20 दिन की हो जाती है तो सबसे पहले उसमें जो पंखी है, जो सफ़ेद तितली है, वो आपको दिखाई देने लगती है और इसके बाद आपको आपकी धान की फसल में जाला दिखाई देगा। किसान भाइयों, जब आपकी फसल में सफ़ेद तितली दिखाई देने लगे या जाला दिखाई देने लगे तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपकी फसल में आगे आने वाले 8 से 10 दिनों में तना छेदक या पत्ते लपेटक कीट का आक्रमण आने वाला है। पत्ता लपेटक जो बीमारी है किसान भाइयों, आप देख सकते हैं कि इस तरह से जो पत्तियाँ हैं वो बिल्कुल मुड़ जाती हैं और इन पत्तियों की बीच की जो सिराएँ हैं उसमें आपको जो पत्ता लपेटक सुंडी है वो आपको दिखाई दे जाएगी। और जो पत्ता लपेटक कीट की सुंडी होती है किसान भाइयों, वो नीचे जब गिर जाती है तो वहीं से जो तने में छेद करके पौधे में प्रवेश अंदर कर जाती है और जो पौधे की मेन जड़ होती है उसको अंदर से ही काट देती है, जिससे कि पौधे की जो मेन गोब होती है वो अंदर से पूरी तरह से सूख जाती है।
जिससे कि आपको आपकी धान की फसल में बहुत ही नुकसान देखने को मिलता है। तो किसान भाइयों, अगर आपने समय पर इन कीटों का नियंत्रण कर लिया तो आप अपनी फसल में होने वाले नुकसान से बच सकते हैं। और इस कीट का किसान भाइयों जो परिणाम है वो आपको तब देखने को मिलता है जब आपकी धान की फसल में बालियां निकलना शुरू हो जाती हैं, क्योंकि इस कीट के द्वारा जो भी पौधे की जो मेन गोब है वो काट दी जाती है, तो जो बालियां ऊपर निकल कर आती हैं तो वो इस प्रकार से पूरी तरह से सफ़ेद निकल कर आती हैं। और फिर आप इस समय इनका कोई भी उपचार नहीं कर सकते, क्योंकि इन बालियों की जो मेन गोब है वो पहले ही सुंडी ने काट दी है। अब बात करते हैं किसान भाइयों इसको कंट्रोल करने के लिए। तो किसान भाइयों, जब आपको आपकी धान की फसल में तितली दिखाई दे या जाला दिखाई दे, तब आपको इमामेक्टिन बेंजोएट 5% वाली 100 ग्राम मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है और इसके साथ आपको लेना है लैम्डा साई हेलोथ्रिन, जिसकी आपको 250 ml मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है। इन दोनों को अच्छी तरह से आपस में मिलाकर आपको 150 लीटर पानी में प्रति एकड़ के हिसाब से आपको स्प्रे करना है। इसको स्प्रे करने से आपकी जो धान की फसल में तितली या जो जाला दिखाई दे रहा है आपको, वो पूरी तरह से कंट्रोल हो जाएगा और आगे आपकी फसल में ये समस्या देखने को नहीं मिलेगी। किसान भाइयों, किसी कारणवश आप पहली स्टेज में इन दवाओं का स्प्रे नहीं कर पाए हैं और आपको आपकी धान की फसल में जो पत्ता लपेटक कीट है वो दिखाई देने लगा है, तब आपको मार्केट से जो दवाएं लेकर आनी है वो लानी है आपको कोराजन। कोराजन की मात्रा की बात करें तो आपको इसकी 80 से 100 ml मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लानी है, जिसको 150 लीटर पानी में आपको घोलकर अच्छी तरह से अपनी धान की फसल पर स्प्रे करना है। किसान भाइयों, अगर आप कोराजन का इस्तेमाल अपनी धान की फसल में करते हैं तब भी आपकी फसल में जो आपको पत्ता लपेटक कीट की जो सुंडी है वो दिखाई दे रही है वो पूरी तरह से नष्ट हो जाती है। किसान भाइयों, अब बात आती है तीसरी स्टेज की। तीसरी स्टेज में किसान भाइयों, जब आपको आपकी फसल में जो मेन गोब है वो सूखी दिखाई देने लगती है, तब आपको जो दवाओं का इस्तेमाल करना है वो है फटेरा। फटेरा की बात करें तो इसकी चार किलोग्राम मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से आपको इस्तेमाल करनी है। फटेरा की जगह आप सीजेंटा कंपनी के बर्टाको का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि आप किसी भी कंपनी के जो C T P R क्लोरेंट्रानिलीप्रोल जो टेक्निकल है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि आपको आपकी धान की फसल में जो तना छेदक कीट दिखाई दे रहा है वो पूरी तरह से कंट्रोल हो जाता है। किसान भाइयों, लेकिन जब आप फटेरा या क्लोरेंट्रानिलीप्रोल का जब इस्तेमाल करते हैं तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि आपकी धान की फसल में बराबर नमी होनी चाहिए और इसका इस्तेमाल करने के बाद अगले 24 से 36 घंटे के अंदर आपको अपनी धान की फसल में सिंचाई करनी है, जिससे कि इसका जो अच्छा रिजल्ट है आपकी फसल में देखने को मिले, जो तना छेदक कीट है वो पूरी तरह से आपकी फसल से कंट्रोल हो जाए। किसान भाइयों, तो ये थी आपकी धान की फसल में पत्ता लपेटक या तना छेदक कीट की समस्या और उससे आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, जिससे कि आप आपकी धान में, आपकी धान की फ़सल में होने वाले नुकसान से आप बच सकें। किसान भाइयों, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एवं शेयर ज़रूर करें।